श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं, वो चंदरमा की स्थिती ले कर आती हैं, और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभाव चंदरमा इस दिन फोर्ट हाउस में रहेंगे। इस से आप इस दिन मानसिक तोर पर काफी डिस्टर्ब रहोगे। मानसिक तोर पर डिस्टर्ब रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलत डिसिजन से बिगड सकते है। इसलिए इस दिं आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना चाहिए और कही निवेश करना है तो जोकिम नहीं उठानी चाहिए अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं आपको जोकिम उठाना ज़रूरी है तो किसी विश्वासू विक्ती से सलाम अशोराथ जरूर करें इस समय में सिर में दर्द, शीकायत या फिर कामों में मन ना लगने की शीकायत भी रह सकती है इस दिन गरहनक्षतर उतने बुरे भी नहीं है लेकिन मानसी परिशानिया गलतिया करवा सकती है अगर आप साउधानी बरत्ते हुए किसी की राय लेकर महत्वपुर्ण कामों को करते है तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा मुनाफा भी अच्छा ही होगा आपके व्यापार में आप मेहनत करोगे और उसके मुताबिक आपको फल भी मिलेंगे तो देखा जाए तो व्यापारियों के लिए दिन अच्छा ही है इस दिन आप शौपिंग कर सकते है बड़ी खरेदारी भी कर सकते है इन सब चीजों के लिए समय अच्छा है अगर नोक्री पेशा लोगों की बात करे तो नोक्री पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रहेगा आपके बॉस और आपके सहयोगी आप से खुश रहेंगे आपका सहयोग भी करेंगे लेकिन फिर भी वाद्विवाद होने की संभावना बनी हुई है आपको इस दिन ज्यादा सी ज्यादा अपने कामों में बीजी रहना है ज्यादा बाते ना करे अपने काम से काम रखे तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस दिन आपको अपने काम के खेतर में कर्म ज्यादा करना होगा लेकिन उसका result भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा आर्थिक स्थिति के हिसाब से ये दिन आपके लिए अच्छा है आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में मजबूत रहेगी इस समय में अगर आप नोकरी ढूण रहे है तो आपको मन मुताबिक जौब भी मिल सकती है लेकिन प्रयास करना पड़ेगा इस समय में आपको आपके कर्म के ही फल मिलेंगे बिना कर्म के फल नहीं मिलेगा इस समय में जो लोग अपनी जन्मभुमी से दूर है उन्हें अच्छे लाब मिलेंगे जितना ज्यादा जन्मभुमी से आप दूर रहेंगे उतना ज्यादा अच्छा फल आपको प्राप्त हो सकता है अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स आज थोड़े डिस्टरब रह सकते है पढ़ाई में मन ना लगने की शिकायत रह सकती है मन में कई प्रकार के विचार आ सकते है मन भटकने की भी पूरी संभावना रहेगी इस समय में हलका भोजन करना आपके लिए अच्छा रहेगा और अगर तनाव महसूस हो तो एक दो मिनट तक डीप ब्रिधिंग ज़रूर करे इससे तनाव को दूर करने की कोशिश की जा सकती है दोस्तो इस समय में अगर मैरिड लाइप की बात करते है तो मैरिड लाइप बढ़िया रहेगी एक दुसरे के बीच प्यार बढ़ेगा अच्छा ताल मिल रहेगा घर में खुशनुमा माहोल रहेगा दिन काप ही अच्छा जाएगा अगर परसनल लाइप की बात करे लव लाइप की बात करे तो लव लाइप के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखने की कोशिश जरूर करे और ध्यान रहे कि आप की किसी गलत हरकत से पार्टनर को दुख ना पोचे वो रिष्टे असल में रिष्टे होती है जहाँ सच्चा प्यार होता है और जहाँ सच्चा प्यार होता है वहाँ खुट से ज़्यादा अपने पार्टनर की चिंता होती है और वो रिष्टे आसानी से तूट भी नहीं सकती और ये चीज़े अपने आप होती है आज के दिन आपका स्वास्थ अच्छा रहेगा, शारिरिक तोर पर बहुत अच्छा रहेगा लेकिन मानसिक तोर पर कमजूर हो सकता है इस दिन आप छोटी सी बात पर भी भढ़क सकते है आप जगड़ा कर सकते है लेकिन ये चीजे तातकालिक है इन सब चीजों पर ध्यान ना दे इने ज़्यादा सिरियसली ना ले थोड़ा ध्यान ज़रूर रखे ताकि आपके हाथ से कोई बड़ा नुकसान ना हो आज के दिन के लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो इस दिन कुछ उपाय करे तो ज्यादा अच्छा रहेगा जैसे चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर आप लगाते है तो आप शांत रहोगे जगणे होने के कोई चांसिस नहीं रहेगे दिन काफी अच्छा जाएगा साथ ही मंदिर में एक रूपे का सिक्काज जरूर डाले और भगवान से आपके लिए और आपके अपनों के लिए प्रार्थना जरूर करे दोस्तो प्रार्थना में काफी शक्ती होती है अपनी प्रार्थना पर हमें विश्वास होना चाहिए इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होत दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चप जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो चीजे हमें लगता है आगे के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें। साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगाई ऐसी है के सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। साथी दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उरजा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़ चिड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चिड़ों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुभ नहीं है जी हाँ वो अशुभ माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुभ है इससे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद